हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल KSfurnitureideas के एक और वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो ये वार्डरोब देख रहे हैं आप पीछे राउंड डोर डिजाइन वाला, तो इसी के बारे में हमारा सारा वीडियो होगा। तो वीडियो में आप बने रहें। यदि आप ऐसा बनवाना चाहते हैं या फिर बनाना चाहते हैं तो आप वीडियो में पूरा बने रहें। सब कुछ डिटेल्स और मेज़रमेंट इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। साथ ही साथ हमने कैसे बनाया हुआ है वो सब थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे, laminate कौन सा लगाया है, सब कुछ इस वीडियो में बना बताएंगे, तो आप वीडियो में बने रहें। दोस्तों, इसको बनाने के लिए सबसे पहले जो है इसके डीप की बात करते हैं, क्योंकि जगह के हिसाब से डीप किया जाता है। और ये स्लाइडिंग डोर है दोस्तों, तो इसमें डीप बहुत मायने रखता है, क्योंकि चार इंच इसका स्लाइडिंग ट्रैक के लिए चला जाता है। तो सबसे पहले आप देखेंगे तो इसके डीप के बारे में, इसका डीप हमने कितना लिया हुआ है। आप डीप अलग-अलग तरह से ले सकते हैं। हमने इसका डीप दोस्तों 24 इंचेस का रखा है। यदि आप 24 इंचेस का डीप रखते हैं तो इसमें 4 इंच स्लाइडिंग का ट्रैक के लिए चला जाता है, बाकी जगह आपको अंदर 20 इंचेस का मिलता है। और ये हमने दो डोर का बनाया हुआ है। अब दोस्तों इसके डीप की बात हो गई, अब इसके विड्थ की बात कर लेते हैं कि वार्डरोब को हमने कितने विड्थ में बनाया है। वार्डरोब के विड्थ की बात की जाए दोस्तों तो ये हमारा 7 फीट का है। 84 इंचेस में हमने विड्थ में इसको बनाया हुआ है, क्योंकि हमारे लिए यही अच्छा था इस रूम के लिए, तो इतना हमने इसको बनाया हुआ है। तो इसके डीप की बात हो गई, विड्थ की बात हो गई, ये दोनों चीज़ें तो हो गए। अब इसके हाइट की बात, यदि आप लॉफ्ट से नीचे वार्डरोब के हाइट देखेंगे तो इसका हाइट दोस्तों 7 फीट में 1 इंचेस कम है, जो कि 83 इंचेस का। यही स्टैंडर्ड साइज होता है दोस्तों, क्योंकि हैंगर वैंगर अंदर लगा रहता है तो अच्छा रहता है। तो इसका डीप हो गया, विड्थ हो गया, हाइट हो गया। अब हाइट से ऊपर लॉफ्ट के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो ये हमारा 23 इंचेस का लॉफ्ट है, जो कि जो है एक, एक जो है हैंडलेस, हैंडलेस डोर का है। और इसके बॉर्डर की बात की जाए दोस्तों तो ये 1.5 अराउंड 3 साइड है, और यहाँ हमने ऐसे ले जाके नीचे उतार दिया है। अब बचा हमारा स्कर्टिंग वाला, तो स्कर्टिंग हमने टाइल को जो है देखते हुए 4 इंचेस का रखा है, ताकि ये जो है स्कर्टिंग टाइल्स में मैच हो जाए और अच्छे से इसका लुक आए। तो दोस्तों कुल मिला जुला के इस तरह का इसका वार्डरोब का मेजरमेंट है। डोर की बात की जाए तो दोस्तों ये 43 इंचेस का एक डोर है, जो कि दो डोर लगे हैं, तो 43, 43 इंचेस के दो डोर लगे हैं, जो कि ओवरलैपिंग यदि देखेंगे तो 2 इंचेस का है। और यहाँ पे हमने डिज़ाइन के तौर पे दो कलर का laminate लिया है, एक है दोस्तों वाइट और दूसरा है थोड़ा सा ग्रीन कलर का।
वो लिया हुआ है और कुछ इस तरह से हमने डिज़ाइन बनाया है जैसे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और एक दूसरे के अपोजिट यदि एक इस तरफ का राउंड किया है, दूसरा दूसरे तरफ का राउंड किया हुआ है। यदि इसके डिज़ाइन की बात करें दोस्तों, हमने कैसे बनाया है, तो इसका डिज़ाइन दोस्तों यहाँ तक हमने 31 इंचेस रखा है और ठीक उसी के लेवल टॉप से 31 इधर भी रख के हमने जो है एक प्रकार के टाइप का ऐसा लगा के वीडिंग से राउंड करके इसको निकाल दिया है ताकि हमारा वीडिंग, ताकि हमारा laminate एक अलग शेप का हो जाए। सेम उसी तरह से दोस्तों हमारा नीचे का भी है, जैसे ऊपर थोड़ा वो ग्रीन कलर वाला किया है, ऐसे नीचे हमारा वाइट कलर का किया है ताकि एक दूसरे के अपोजिट एक लुक दे सकता है। आप चाहें तो इसमें laminate का कलर अलग करके दोस्तों कर सकते हैं। एग्ज बैंडिंग की बात की जाए दोस्तों तो एग्ज बैंडिंग हमने two by twenty two M M का करके राउटर द्वारा ट्रिमर द्वारा ट्रिम करके इसको बफिंग किया हुआ है ताकि फिनिशिंग एकदम स्मूथ हो। दोस्तों आपका हाथ यदि लगता है तो कोई भी दिक्कत नहीं होता है, यहाँ आप अच्छे से कर सकते हैं। और इसके स्लाइडिंग ट्रैक की बात की जाए दोस्तों तो ये इबको का 50 प्लस है दोस्तों, ये हमारा अच्छा रहता है, इसमें कंप्लेंट नहीं आता है। ऊपर लॉफ्ट की बात की जाए तो हमने चार डोर रखे हैं जो कि हैंडलेस हैं। आप इसको पुश टू ओपन जो है इस्तेमाल कर सकते हैं बिना जो है हैंडल का। आप एक बार पुश करेंगे तो खुल जाएगा, एक बार पुश करेंगे तो ओपन हो जाएगा। इसके स्लाइडिंग हैंडल की बात की जाए दोस्तों तो ये हमारा है टेन इंचेस का। टेन इंचेस बाई जो है वन पॉइंट फाइव इंचेस में ये आता है दोस्तों। दो कलर दो लिया है हमने, जो है ये ब्लैक कलर का है दोस्तों, इसमें अलग-अलग किस्म का आता है, ये हमने थोड़ा ब्लैक कलर का ही लिया है। यदि इनसाइड पार्ट की बात की जाए दोस्तों, यदि एक पार्ट को यदि आप ओपन करते हैं तो यहाँ हमने जो है हैंगर के लिए स्पेस छोड़ दिया है। उसके नीचे देखेंगे तो दो सेल्फ फोल्डिंग, जो कि फोल्डिंग सेल्फ है, देखिए इस तरह से फोल्डिंग सेल्फ हमने बनाया हुआ है। अंदर का laminate दोस्तों ये फैब्रिक कलर का है, पॉइंट एट का है। हाइट की बात की जाए कर ली जाए तो दोस्तों ये फोर्टी फाइव इंचेस का हमने हाइट पे रखा है ताकि आप कुछ भी टांगना चाहें तो अच्छे से टांग सके। और इस तरह सेंटर में मैंने इसको वर्टिकली करके किया हुआ है। आप अंदर का ज़्यादा मायने नहीं रखता, आप अपने यूज के हिसाब से उसको ऊपर नीचे स्लैब लगवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और दोस्तों एक लेटेस्ट वर्जन में जो आजकल Profile light का ट्रेंडिंग है, इसको भी मैंने सेंटर में लगाया है, जो कि सेंसर द्वारा है ये। यदि आप डोर खोलते हैं तो ऑटोमेटिक ये अपना लाइट ऑन हो जाता है, यदि आप डोर क्लोज करते हैं तो ये बंद हो जाता है। कुछ इस तरह से इसका सिस्टम है दोस्तों, कुछ इस तरह से इसको हमने बनाया। और ये जो दो, दोस्तों इसका जो है सॉफ्ट क्लोजिंग है डोर दोनों। तो इस तरह से हमने बनाया है। अब दूसरे पार्ट की बात की जाए दोस्तों तो ये हमारा दूसरा पार्ट जो है, पहला होने के बाद दूसरे पार्ट की बात की जाए तो दूसरा भी पार्ट हम आपको जो है खोल के बता देते हैं इसके अंदर कैसा हमने रखा है सेल्फ वगैरह। तो यहाँ यदि बात करेंगे दोस्तों इसको, तो यहाँ पे हमने जो है हैंगर वाला स्पेस नहीं रखा है। पहले सबसे पहले दो ड्रावर्स रखे हैं, जिसका हाइट हमने जो है स्टैंडर्ड साइज सिक्स सिक्स इंच का दो ड्रावर लगा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे वीडियो में। तो कुछ इस तरह से हमने इसको रखा है। उसके ऊपर एक सेल्फ है, उसमें नहीं था, हैंगर था। इसमें एक सेल्फ है जो कि फोल्डिंग है। यदि आपको बड़ा कुछ रखना है तो नीचे रख दीजिए, यदि नहीं रखना तो आप ऐसे इस्तेमाल कर लीजिए। ये जो है देखिए, ये हमारा ड्रावर है। ये भी जो दोस्तों सॉफ्ट क्लोजिंग है। यदि साइड में देखेंगे तो टेलीस्कोपिक चैनल लगा है। चैनल भी दोस्तों हमारा इवको का ही है और उसके नीचे एक सेल्फ है। कुछ इस तरह से इसको हमने बनाया है इक्वली डिवाइड करके। इसमें मेज़रमेंट बताने की ज़रूरत नहीं है, यदि आप जो है जैसा बनवाना चाहते हो वैसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ भी आप देखेंगे तो Profile light सेम है, कुछ कारणवश ही नहीं जल रहा है, लेकिन यहाँ भी Profile light हमने जो है सेम लगाया हुआ है। इसके एडजस्ट की बात की जाए दोस्तों तो फैब्रिक laminate में भी मैंने उसके सेल्फ पे भी जो है हमने पॉइंट एट का जो है एज बैंडिंग लगा के उसको ट्रिमर द्वारा ट्रिम करके जो है बफिंग किया ताकि उसका भी फिनिशिंग अच्छे से आए। यदि लॉफ्ट के डोर की बात की जाए तो एक हम खोल के आपको दिखाते हैं। ये दोस्तों हमारा पुश टू ओपन है, यदि आप एक बार दबाते हैं तो ये खुल जाता है, एक बार फिर दबाते हैं तो ये बंद हो जाता है। तो कुछ इस तरह से हमने इसका डिज़ाइन किया हुआ है। इसमें तीन कलर का laminate है। laminate का दोस्तों बिरगो क्रोमा कंपनी का है जो कि बहुत अच्छा है। हाई ग्लोसी नहीं है।